आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, आइए अब प्रश्न हल करते हैं। रावण के पास क्या नहीं था? उसके पास महाराजा का ऊँचा पद था और अथाह संपत्ति थी। विशाल सैन्य शक्ति था, वह कुशाग्र बुद्धि का था और चारों वेदों का ज्ञाता भी था, लेकिन उसमें एक ही कमी थी, वह सदाचारी नहीं था। उसने पराई स्त्री की ओर बुरी नजर से देखा था। केवल चरित्र बल न होने के कारण रावण को सभी लोग राक्षस कहते हैं। चरित्र सचमुच व्यक्ति की अमूल्य सम्पत्ति है। चरित्रहीन व्यक्ति कितनी ही विद्या अर्जित कर ले, कितने ही ऊँचे पद पर पहुँच जाए, कितना ही धन जुटा ले, कितनी ही शक्ति प्राप्त कर ले, वह सच्चे अर्थों में श्रेष्ठ व्यक्ति नहीं कहला सकता और न ही उसे समाज में सम्मान प्राप्त हो सकता है। धन या पद के बल के कारण जिस किसी का आदर किया जाता है वह दिखावटी होता है। चरित्रवान व्यक्ति का न केवल लोग सच्चे मन से मन से आदर करते हैं, बल्कि उसके महान कार्यों से प्रभावित होकर अनुगामी बन जाते हैं। प्रश्न क्या पूछा जा रहा है कि चारों वेदों का ज्ञाता था। हमारे विकल्प दिए गए रावण, अर्जुन, राम, युधिष्ठिर। ठीक है, तो प्रश्न को हम हल करते हैं। चारों वेदों का ज्ञाता कौन था? तो देखिए यहाँ गद्यांश में दिया है कि वह कुशाग्र बुद्धि का था और चारों वेदों का ज्ञाता था। कौन था? रावण। रावण के पास क्या नहीं था? उसके पास महाराजा का ऊँचा पद था, अथाह संपत्ति थी, विशाल सैन्य शक्ति थी और वह कुशाग्र बुद्धि का था और चारों वेदों का ज्ञाता भी था। ठीक है, तो चारों वेदों का ज्ञाता कौन था? रावण जो है वह चारों वेदों का ज्ञाता था। तो जो हमारा पहला वाला विकल्प है रावण, इस प्रश्न का सही उत्तर है। जो अन्य विकल्प दिए गए हैं, दूसरा, तीसरा और चौथा विकल्प गलत उत्तर है। धन्यवाद।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या Whatsapp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।